मैंने ये 10 वाइरल गैजट्स आमाज़न से ओर्डर करें जो आपने रील्स और यूट्यूब शॉट्स में जरूर देखें होंगे जैसे ये यूनीक सा मॉप होल्डर, कप वॉशर और ये यूनीक सा गैजट्स जो की अक्चली में कंगा नहीं है और मैं ये चेक करूँगा कि अक्चली में ये कितने यूसफुल गैजट्स हैं और क्या आपको इंपे पैसे खर्च करने चाहिए या फिर ये सारे गैजट्स एकदम फेल है और सब सची बात ये है कि सारे गैजट्स आमाज़न पर 500 के अंडर मिल जाते है सबसे पहला गैजट्स है ये अनियन होल्डर जो अराउंड 2,500 रूपे का आता है जो कुछ ऐसे काम करता है सबसे पहले आपको एक अनियन लेना है उसको फील करके दोनों एंट को कट कर देना है और अनियन को हाफ स्लाइस कर लेना है और फिर इस gadget को ऐसे फसा कर ऐसे चाकू के बीच में slice करना है और आप onion slice कर पाओगे या फिर अगर आपको knife सही से यूज करना आता है तो आप कुछ ये कर सकते है ये gadget को एकदम useless है onion पट करने के लिए at least बट होल्स करने के काम आ सकता है और मेरे जैसे knife skills बनाना कोई बड़ी बात नहीं है सिरफ आपको दो चीजों का ध्यान अखना है पहला knife पकंड़ने की टेकनीक आनी चाहिए और knife एकदम shark होना चाहिए क्योंकि fun fact सबसे ज़्यादा kitchen में चोट एक dull knife की वज़े से होती है क्योंकि dull knife असानी से चीज़े कट नहीं कर पाता जिसकी वज़े से आप जादा pressure लगाते हो और knife slip हो जाता है और आपकी उंगली में कट लग जाता है ये second gadget यही advertise कर रहा है इसके box पे भी लिखा हुआ है कि आप normal dull knives को sharp बना सकते हो और simply आपको knife को ऐसे slide करना है और 8 से 10 बार करने के बार ये knife sharp हो जाना चाहिए और ये भी Amazon पे रावं 200 रुपे का मिलता है और एक fair test करने के लिए मैं घर से अपना wedge stone भी लेकर आया हूँ जिसे मैं अपने घर के सारे knife sharp करता हूँ और हम इस test के लिए दुनिया की सबसे महेंगी चीज काटने वाले हैं टमाटर तो थोड़ी बहुत sharpness बढ़ाने के लिए ये sharpener ओके है बट अगर आपका knife बिल्कुल डल हो चुका है तो I would recommend या तो आप wedge stone उस करो या फिर गली में जो knife sharp करने वाला आता है उससे करा लो next gadget है ये coconut opener जो सिरफ सौर पेका आता है जो की आपके काफी काम आएगा क्योंकि जब भी मैं ब्लिंकेट से coconut order करता हूँ तो वो हमेशा closed आता है और घर के knife से इसको open करना काफी dangerous हो सकता है जाहे वो कितना ही sharp क्यों न हो वहीं ये coconut opener असानी से एक श्ट्रॉज इतना बड़ा hole कर सकता है जिससे आप सारा पानी निकालके पीश सकते हो और अगर coconut open करने के बाद थोड़ा पानी नीचे गिर भी जाए तो नॉर्मली पोछे और वाइपर से साफ करके वाइपर साइड में रख सकते हो या फिर आप ये अगला गैजट भी यूज कर सकते हो जो आपके वाइपर ब्रूम जैसी चीजों को और गनाइज करने में हेल्प करेगा सिंपली इसको ऐसे पील करना है और बोल्डर को अटैच करके वाइपर को ऐसे टांग देना है अगला गैजट काफी ओसम है और आराउंड 280 रुपे का आता है Amazon पर क्योंकि खाना बनाते समय ओल का मेजरमेंट या तो स्पून से होता है या फिर इंडियन मम्मी के फेवरेट मेजरिंग टूल से यानि की अंदाजे से जिससे एक्स्टर ओइल खाने में गर जाता है और सीधा यहां पर इखटा हो जाता है तो यह स्प्रे बॉटर मुझे काफी पसंद आई इसमें आप ऐसे ओयल भरके रख सकते हो और जब भी आपको कुछ भी को करना है तो सिंप्ली इसे स्प्रे करो और देखो कितना कम ओयल यूज होता है इससे और अगर आपने कभी गलती से गरम कड़ाई पकड़ने का ट्राइक किया है तो आपके संग यह जरूर हुआ होगा यह सिलिकॉन के पिंच मेट्स हैं जो अराउंड 200 रुपे के आते हैं और काफी जादा अच्छा काम करते हैं इससे आपका हाथ कभी नहीं जलेगा क्योंकि यह हाई क्वालिटी सिलिकॉन से बनाएं तो चाहे कितना भी गरम बरतन क्यों ना हो यह ना तो बेंट होगा और ना ही आपको थोड़ी सी भी गर्मी फीलो भी और खाना बनाने के बाद इसका फिंगर पपेट की तरह भी यूज कर सकते हो नेक्स्ट गैजट है यह स्मार्ट फॉसेट जो रूँं 3400 रुपे का आपको मिल जाएगा यह किसी भी एक्जिस्टिंग नल में ऐसे अटाच हो जाता है और आप इसको किसी भी डिरेक्शन में घुमा के पानी का फ्लो डिरेक्ट कर सकते हो इसमें तीन मोर्ज आते हैं जिससे अलग-अलग तरह का फ्लो क्रियेट कर सकते हो और सबसे ची बात है कि इससे पानी का यूजज काफू कम हो जाता है ग्लीनिंग के टाइम पर बट मुझे एक छोटा सा डाउट है कि इसके होल्स इतने चोटे हैं तो जहां पर खारा पानी चोटा होने की वज़े से अच्छे से सफाई नहीं कर पाते लोग और लोगों के हाथ अंदर तक नहीं जा पाते तो सिंप्ली इसको इसको इंस्टॉल करने के बाद आप एक ग्लास में थोड़ा सा साबुन डालके इसको उल्टा रखके प्रेस करोगे तो यह जेट स्क्रीन पूरी बॉतल को अंदर तक साफ कर देगा बस आपको प्लंबर बुलाना पड़ेगा इसको इंस्टॉल करवाने के लिए और फिर जब आप सारे बरतन बोलोगे और उसके बाद किचन साफ करोगे किचन टावल से तो उसको सूखने के लिए ऐसे काउंटर पे या फ्रिज प जोपने के लिए यूज कर सकते हो और यह इतना पार्फुल है कि अगर एक बार चिपा गया तो दुबारा वहां से कभी ने चीटेगा और इसमें से पान ही तो बिलकुल भी लीक नहीं होता है तो ऐसे ही बड़िया गाजट्स खरीदने के लिए अबी सब्सक्राइब